हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। तो ये एक जून का वीडियो है और दो ढाई बजे का टाइम था और यहाँ बन रहा था रात का खाना। तो आज खाने में बना रहे थे जो मेरे ससुराल में काफ़ी फेमस dish है, हम इसको बोलते हैं सिड़कू। ये चावल का आटा है और इसमें उड़द दाल पीस कर भर रहे हैं। तो इसमें आलू भी भरते हैं और जैसे बना के इसमें नींबू के पत्ते चिपका देते हैं। तो जो मोमो बनाने के डब्बे होते हैं उसमें इसको स्टीम देते हैं, फिर इसको पका के बहुत अच्छे टेस्टी बनते हैं। मेरे ससुराल में बनाते हैं, मायके में आटे के बनते हैं। तो मैं एक जॉइंट फैमिली से हूँ। मेरे परिवार में सत्तर अस्सी लोग हैं और शहर में अलग अलग जगह रहते हैं अलग अलग उसमें रहते हैं और गाँव में एक साथ ही रहते हैं। तो काफ़ी सारे लोग हैं और पूजा में काफ़ी लोग आए थे और कुछ लोग नहीं आए थे। तो पूजा इकतीस तारीख को ख़त्म हो गई थी और बाकी लोग चले भी गए थे। तो तीस पैंतीस लोग थे रुके हुए। ये सबसे छोटी वाली चाची जी हमारी और ये मेरी बड़ी वाली सास जी, दूसरी सास जी है और मेरी जेठानी जी। तो ये बना रहे थे यहाँ रात का खाना। तो जैसे ही मोमो के डब्बे हैं इसमें भर के रख दिए हैं तो ये पका लेंगे। तो इसको अब मिल रही हूँ मैं आपको नेक्स्ट मॉर्निंग और मैं आ रही थी देहरादून के लिए तो मैंने वीडियो बनाना भी स्टार्ट कर दिया था।
क्योंकि दीक्षी की तबीयत भी ख़राब हो गई थी, उसको उल्टी और बुखार हो रहा था। तो जब बच्चे की तबीयत ख़राब होती है तो फिर डर भी रहता है कहीं ज़्यादा ना हो जाए। वैसे उल्टी उसको ज़्यादा ही हो रही थी, पता नहीं कितने बार कर ली थी और दवाई दे के भी उसको उल्टियाँ ही हो रही थी। तो हम नीचे आ गए। तो आते हुए मुझे सेब दिख गए तो मैंने सेब की वीडियो बना ली। मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बोला था, जब मैंने अचार वाली वीडियो डाली थी कि मैं आपको सेब के पेड़ दिखाऊँगी। तो ये भी सेब के पेड़ है और ऊपर जो रोड से ऊपर है ये भी सेब के पेड़ है। इसमें तो सेब भी लगे हुए थे पर दिख नहीं रहे थे वीडियो में। बहुत अच्छा लगता है। मैं अपने उसमें बगीचे में जा नहीं पाई। मेरा मन था कि मैं ज़्यादा दिन तक रुकूं, पर जब बच्चे की तबीयत ख़राब थी तो मैं रुक नहीं पाई। तो जब हम नीचे आ रहे थे तब भी मौसम ख़राब था, बारिश होने का वो हो रहा था कि अभी बारिश होगी, तो हम थोड़ा जल्दी आ गए थे सुबह के टाइम। गाँव से हम चल दिए थे। फिर यहाँ बीच में एक जंगल में जगह है, इसका नाम है कोटी कनासर। बहुत अच्छा है यहाँ घूमने के लिए, इतना शांत माहौल है, बहुत अच्छा लगता है। तो जब हम गाँव के लिए जा रहे थे तब हम नहीं रुके थे, जब हम देहरादून के लिए आ रहे थे तब हम यहाँ रुके थे। तो उस समय कोई भी नहीं था, हम ही थे।
और यहाँ पे धूप सेकने का मन कर रहा था, तब तक धूप भी लग गई थी, बहुत अच्छा लग रहा था।
दिशु।
और सर्दी इतनी थी कि मैंने दीक्षी की टोपी भी नहीं उतारी थी, मैंने स्वेटर भी नहीं उतारी थी। तो यहाँ ना छोटी छोटी सी घास है हरी हरी बहुत अच्छी लगती है। तो बारिश भी हुई थी, इस वजह से और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था, क्योंकि ठंडा लग रहा था तो धूप लग गई थी। फिर हम यहाँ पे सब लोग धूप सेक रहे थे। तो फिर हम वापस आ रहे थे और तब तक काफ़ी सारे लोग आ गए थे यहाँ घूमने के लिए, इतने सारे लोग बहुत दूर दूर से आते हैं। तो फिर हम वहाँ से आ गए थे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।